तो इस न्यूज़ से, अब ये न्यूज़ है, अब आप न्यूज़ ही पढ़ के छोड़ दोगे, लेकिन मैं इसमें अब काम की चीज़ें निकालते कैसे हैं। अब देखो हो क्या रहा है कि असम के अंदर में कोई जगह है, गांव है, उसके गांव के लोग जो है ना वो एक langur habitat, लंगूर को प्रोटेक्ट करने के लिए एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई जा रही है, उसको प्रोटेक्ट कर, अपोज कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मत बनाओ, ठीक है। ऐसा वो क्यों कह रहे हैं? उनका मानना है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो कॉन्सेप्ट है ना वो पुराना हो चुका है और इस जंगल के अंदर में कुछ ऐसी जगह है जो बहुत सेक्रेड है, कुछ सेक्रेड रिजर्व है। हमारे जो पुराने भगवान भगवान थे ना, वो या तो जंगल में जाके बसते थे या पहाड़ में, क्योंकि उनको भी शांति चाहिए होती थी, है ना। तो वो विलेजर्स का मानना है कि वो एरिया बहुत सेक्रेड है, तो उस सेक्रेड, उसकी से, जो है, उसकी सेक्रेडिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए आप इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मत कन्वर्ट करो, क्योंकि इसको फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है उसके तहत में कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व बनाया गया है। सबको इसमें कम्युनिटी को भी सहभागी बनाओ और कम्युनिटी को सहभागी बना के, ठीक है, तब जाके आप इन जंगलों को क्या करो, इस एरिया को प्रोटेक्ट करो, तब जाके आप इस लंगूर को प्रोटेक्ट करो। ये जो लंगूर है, golden langur, ठीक है, मैं आपको बता, आ, गो, आ, लंगूर है ना, सॉरी, ये जो लंगूर है दोस्तों, golden langur, मैं आपको बता दूं ये जो लंगूर है ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, लुप्त होने वाला है। तो ये सिर्फ आसाम, इसके अंदर दो जगह हैं, ठीक है, उस वहाँ पाया जाता है। असम की बात है, कहाँ की बात है यार ये ये बात, हाँ असम की बात है, ठीक है। असम का एक जगह है जिसका नाम है आपका बोंगाई गाँव, ठीक है, असम की एक जगह है जिसका नाम है बोंगाई गाँव, बोंगाई गाँव, बोंगाई गाँव डिस्ट्रिक्ट की ये बात है, ठीक है। चलो पढ़ लेते हैं sanctuary tag, फिर बात करेंगे कि, कि क्यों किसी एरिया को हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाते हैं, क्या ज़रूरत है उसकी, उसके पीछे की चीज़ों को हम पढ़ेंगे। तो जीएस पेपर तीन से संबंधित है कंजर्वेशन रिलेटेड इश्यूज, है ना। सो कहां से रिलेटेड है? जीएस पेपर तीन से। जीएस पेपर तीन में बोला गया कंजर्वेशन रिलेटेड इश्यूज, तो वहां से बोला गया। कंसिडर द फॉलोइंग पेयर, दो हज़ार तेरह का सवाल दे रहा हूं मैं, कुछ पेयर है, ठीक है, ऐसे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। Nokrek biosphere reserve, Garo hills, Lagtok, ठीक है, लेक, ये है आपका जिसको लोकतक बोलते हैं, लागतोक भी बोल देते हैं, तो ये बोल रहा है बराइल रेंज, आपका नमदफा नेशनल पार्क, तो यह डफला हिल्स। कौन सा पेयर जो है वो करेक्टली मैच है? ए ओनली वन, बी दो और तीन, सी एक दो तीन और डी मतलब नन ऑफ the above, इनमें से कोई भी नहीं। तो ये यूपीएससी का सवाल है, यूपीएससी का क्वेश्चन है, दो हज़ार तेरह में आया हुआ है, आप बताइए मुझे, ठीक है। Thank you Vilas, thank you Vilas Kotwal, thank you यार, thank you यार, थैंक यू, ठीक है, thank you for your love and support, ठीक है।
Thank you very much. चलिए now let's move to the next, ठीक है, अगले पे चलते हैं। तो ये बताना है आपको, ठीक है, this is the question you have to tell me, ये क्वेश्चन है जो आपको बताना है मुझे, ठीक है, इसके बारे में, है ना। कॉन्टेक्स्ट क्या है ये समझते हैं दोस्तों। तो मैं कह रहा हूं एक golden langur का हैबिटेट है। golden langur मैं अभी बता दिया ना मैंने, golden langur को हम बचा क्यों रहे हैं दोस्तों? अरे हमारा धर्म, धर्म क्या, भारतीय संस्कृति कहती है दोस्तों जीवों की रक्षा करनी है हमें, ठीक है, बचाना है सब चीजों को। तो वैसे भी, और हाँ, अगर कोई क्रिटिकली एंडेंजर्ड है तो इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी मेंटेन करने के लिए, बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करने के लिए, या मैं यूँ कहूँ कि जीवन को मेंटेन करने के लिए दोस्तों ये आवश्यक होता है कि हम जो डाइवर्सिटी है, विविधता है, उसको बचाएं, ठीक है। अगर ऐसे ही करके एक जीव लुप्त हो गई ना तो फिर बाहर जल्दी मनुष्य का भी नंबर आ जाएगा, कुछ दिनों बाद मनुष्य भी लुप्त हो जाएगा। तो इसीलिए हमारा कर्तव्य भी बनता है। कह रहा है neighbour of golden langur habitat in western Assam, जो पश्चिमी असम का आपका बोंगाई गांव डिस्ट्रिक्ट है ना, ठीक है, उसके अंदर में कुछ लोग इस बात को अपोज कर रहे हैं, ठीक है, कि राज्य चाहता है कि वहां golden langur को बचाने के लिए एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई जाए, लेकिन ये लोग जो हैं वो उसको क्या कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं। मैंने बता दिया उनका भी मानना क्या है, उनका कंसर्न क्या है कि ये एरिया एक सेक्रेड एरिया है, ठीक है, और सेक्रेड एरिया मतलब वहां पर उनके भगवान निवास करते हैं या कुछ और वजह से वो सेक्रेड है, तो वो लोग वहां जाएंगे भाई, ठीक है, वो जाएंगे। तो बजाय आप वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाओ, आप क्या कर सकते हो, कम्युनिटी को साथ में लेके golden langur को प्रोटेक्ट करो, अवेयर करो ना बाकी लोगों को भी। भाई मैं हूं, मैं इस बात से सहमत हो जाऊंगा, ठीक है, आप लोगों को वहां जाने से मत रोको, आप लोगों को इस बात के लिए अवेयर करो कि ठीक है आपको लंगूर को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। थोड़ा डिटेल में चलते हैं तो ये कह रहा है काकोई जना रिजर्व फॉरेस्ट जो है ये it is one of the better known home for golden langur. तो golden langur के लिए बहुत फेमस है दोस्तों, इसके लिए जाना जाता है दोस्तों ये। It is found only in the Assam and Bhutan, ये केवल असम और भूटान दो ही जगह है जहां पर ये पाया जाता है golden langur. ये इसका साइंटिफिक नेम है। Golden langur is scheduled one species. मैं आपको बता दूं इसका जो है स्टेटस क्या है, प्रोटेक्शन स्टेटस क्या है। भारत का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है उसके तहत हम इसको शेड्यूल 1 के अंदर रख के प्रोटेक्ट करते हैं। तो it is protected under schedule 1 of the constitution, हमारे सब sorry schedule 1 of the wild life protection act, ठीक है, उसके तहत बचाया गया है इसको। It is listed as among the world 25 most endangered primates. मैं आपको बता दूं दोस्तों, इसे दुनिया के 25 सबसे लुप्तप्राय प्राइमेट्स के अंदर में सूचीबद्ध किया गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है इसको बचाना, इसलिए हम इसको बचा भी रहे हैं। The demand, the villager demands that the conventional idea of wild life sanctuaries be dropped. उनका मानना है कि ये जो आइडिया है ना तुम्हारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का, इसको तुम छोड़ दो, इसको तुम ड्रॉप कर दो, क्योंकि the reserve forest converted into a community forest, क्योंकि इस जंगल को पहले रिजर्व फॉरेस्ट था, इसको एक कम्युनिटी, एक सामुदायिक फॉरेस्ट बनाया गया है दोस्तों, using forest right act 2006। Forest right act 2006 के अनुसार इसको कम्युनिटी फॉरेस्ट बनाया गया है to ensure community को manage the system of participation for sustainable conservation.
ठीक है। They consider some of the areas inside the forest are sacred and its, its, its sanctity should be maintained. उनका मानना है कि जंगल का कुछ भाग जो है ना अंदर वो बहुत पवित्र है और उसकी पवित्रता बनाए रखनी आवश्यक है। और पवित्रता कैसे बनेगी? जब लोग जाएंगे, प्रार्थना करेंगे, इस प्रकार से। तो इसलिए कह रहा है कि भैया आप इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसको मत बनाओ। पहले रिजर्व फॉरेस्ट था, इसको इस एक्ट के अधिकार से इसको कम्युनिटी फॉरेस्ट बनाया गया। अब आप फिर कह रहे हो कि इसको क्या बना दो, एक रिजर्व फॉरेस्ट कर दो या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दो, तो ये मत करो। इसीलिए विलेजर्स जो हैं इसको क्या कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब बात आती है सर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या होती है। देखो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का तात्पर्य क्या है कि मान लो कोई जीव अगर किसी एरिया में संकट प्राय है, उसको कोई खतरा है, तो हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में रख के उसको प्रोटेक्ट करते हैं, कंजर्व करते हैं, ठीक है, ताकि वो लुप्त ना हो जाए। लुप्त होगा तो डाइवर्सिटी खत्म होगी, तो यही इसका काम है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, वन्य जीव अभ्यारण्य जो है दोस्तों, एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर animal habitats and their surroundings are protected, जहां पर उस व्यक-, उस पशु का जो निवास है उसको बचाया जाता है और उसकी आसपास की जगहों को, सराउंड को भी प्रोटेक्ट किया जाता है। इस एरिया में कैप्चर, उस जानवर को पकड़ना, मारना, ठीक है, उसका शिकार करना जंग, जानवरों का, वो बहुत स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होता है ऐसे रीजन के अंदर में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में। हम उस जीव को क्या करते हैं यहाँ पर प्रोटेक्ट करते हैं। प्रोटेक्शन ऑफ एंडेंजर्ड स्पीसीज, लुप्तप्राय प्रजातियों का संरक्षण। बहुत सारी स्पीसीज और प्लांट्स हैं दोस्तों जो अभी लुप्त होने वाले हैं, विलुप्त हो सकते हैं, विलुप्त होने के कगार पे हैं, और उन्हीं को बचाना बहुत आवश्यक है दोस्तों, क्योंकि मैंने बताया था उसे डाइवर्सिटी मेंटेन रहेंगी। Such creature are conserved in the wild life sanctuary. इस इन क्रिएचर्स को ही हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में क्या करते हैं, कंजर्व करते हैं, बचाते हैं। Various sanctuaries have been established such as ये रही, ठीक है, जिसका नाम अगर हम देखें यहाँ पर फ्लेरियू, बहुत सारी ऐसी जो है बनाई गई है, जैसे फ्लेरियू पेनिनसुला के ऊपर में एक सेंचुरी बनाई गई है, ठीक है, जहां पर ग्लोसी ब्लैक आपका जो कैकोट, कैकोटोस, ये जो कौवा होता है ना वैसा ही दिखता है, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट कराने के लिए ये आपका फ्लेरियू पेनिनसुला सेंचुरी जो है बनाई गई। तो ऐसे बार बार किया जाता है किसी एरिया में किसी पर्टिकुलर जीव को, स्पीसीज को या पेड़ को प्रोटेक्ट करने के लिए हम इस प्रकार की जो है कदम उठाते हैं। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो होता है दोस्तों, ये हम किसी भी एंडेंजर्ड, विलुप्त होने वाले लुप्त प्राय प्रजाति की रक्षा के लिए हम इसको बनाते हैं दोस्तों। Sanctuaries protected this animals in their natural environment, और ऐसी जो आपका वन्यजीव अभ्यारण्य है वो इन जानवरों को इस जगह पे क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। Biologist activities and researchers are permitted in the wildlife sanctuary so that they can learn about the animal living there. और वन्यजीव अभ्यारण्य के अंदर में जीव वैज्ञानिक जो होते हैं वो जाते हैं, ठीक है, सबको जाने की अनुमति नहीं होती, बट हाँ जो जीव वैज्ञानिक है वो जाते हैं वहां पर, ताकि वो उस एरिया को प्रोटेक्ट कर सके, उसको कंजर्व कर सके, वहां रहने वाले जीवों को प्रोटेक्ट कर सके, उनको कंजर्व कर सके। आपको मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है। सॉरी सर मुझे अभी जाना, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैं नहीं कहता कि आप बैठे रहो, आप अपनी जरूरत के मुताबिक जब भी आपको ठीक लगे आप देख सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें यार।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कुछ सेंचुरी ऐसी हैं दोस्तों जहां पर मान लो इंजर्ड है कोई एनिमल, ठीक है, तो उसको लेके जाया जाता है इंजर्ड को, वहां उसका इलाज किया जाता है और फिर बाद में उसको नेचुरल रिलीज कर दिया जाता है, ठीक है, छोड़ दिया जाता है। ठीक है, wild life sanctuaries preserve the endangered species and protect them from the human predators. ठीक है, तो यहाँ पर वन्यजीव अभयारण्य में हम उनको ह्यूमन प्रेडेटर, जो ह्यूमन शिकारी हैं, उनसे भी हम इन जानवरों की क्या करते हैं, रक्षा करते हैं, इन जानवरों की हम बचाते हैं। समझ में आ गया? मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों, रिलेटेड सर्च क्या है दोस्तों? अब इसमें कुछ कुछ मुद्दे आए हैं, कुछ कुछ बातें आई हैं जो हमें पढ़नी आवश्यक है। अब यार रिलेटेड सर्च देने का तात्पर्य यही होता है, मैं चाहता हूं इस सब्जेक्ट की, इस टॉपिक की कवरेज बेटर कवरेज हो, और इसी अच्छी कवरेज के लिए मैं देता हूं दोस्तों, ताकि आप सारी चीजें पढ़ पाओ। सबसे पहले आपको ध्यान देना है, कम्युनिटी फॉरेस्ट का नाम आया है, तो कम्युनिटी फॉरेस्ट क्या होता है? सामुदायिक जंगल। कल मैंने आपको दो, आ, कल ही तो पढ़ाया था डेफिनेशन क्या होती है फॉरेस्ट की, जंगल की डेफिनेशन क्या होती है लीगल टर्म्स में, वो आपको पता होना चाहिए, और इको टूरिज्म क्या है, ठीक है। सो ये बातें हैं जो आपको पढ़नी है, ये बातें हैं जो आपको देखनी है, ये बातें हैं जो आपको खुद से करनी है, ठीक है। सामुदायिक वन, वन की परिभाषा, पर्यावरण पर्यटन। पेपर में आपसे पूछा जा सकता है जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या होती है, what is wild life sanctuary, इसका महत्व क्या होता है, role in the protection of endangered species, किसी एंडेंजर्ड स्पीसीज को प्रोटेक्ट करने के अंदर में, में किस किस चीज का रोल रहता है, और कम्युनिटी फॉरेस्ट क्या होते हैं। तो this is the prelims specific, ये प्रीलिम्स के लिए है, आपसे पूछा जा सकता है हिंदी में। अब बात करते हैं ये यूपीएससी के सवाल की, पूछा गया सवाल है, सही जवाब जो था दोस्तों इसका वो है ए, मतलब पहले वाला जो है वो करेक्टली मैच है। नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व कहां पर है दोस्तों? गारो हिल्स में, बाकी कोई भी सही से मैच नहीं है। तो 2013 में आया था, तो इस प्रकार के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं बायोस्फीयर रिजर्व से, ठीक है, या हो गया आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से। तो इससे क्या होता है ना, ऐसे सवाल देने से एक आइडिया लग जाता है आपको कि इस प्रकार के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, मेंस के लिए आते हैं। अब मेंस के लिए देखो बहुत बेसिक सवाल दे रहा हूं, ठीक है, बेसिक। और मैं एक बात बोलता हूं, सवाल लिखते हो ना ये, जब ये क्वेश्चन करते हो तो इसके लिए आप किसी भी कॉपी का, अपने नोट्स का, ठीक है, आप सहारा ले सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अपने नोट्स का या कॉपी का सहारा ले सकते हो, किताब में से भी देख सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। What is wild life sanctuary, सवाल है मेरा, what is wild life sanctuary, wild life sanctuary क्या होती है, डिस्कस करना है आपको, इसके महत्व के बारे में बताना है, ठीक है, क्या महत्व होता है। अब इसमें यार मुझे नहीं लगता इस सवाल को लिखवाने की भी जरूरत है, करने की भी जरूरत है, ठीक है। आपको ये वैसे ही याद होना चाहिए, पता होना चाहिए, और आप इसको बस लिख दो, ठीक है। तो मुझे लगता नहीं इसमें कुछ भी ऐसा है जो आपको नहीं पता होगा, कुछ भी ऐसा होगा जिसके अंदर आपको दिक्कत होगी।
ठीक है भाई। हाँ, स्नेहप्रीत ने देखो टेलीग्राम चैनल बता दिया है, तो सारे बच्चे जो नए हैं ना, ठीक है, एक बार कमेंट बॉक्स देखो और कमेंट बॉक्स के अंदर जाओ और उस जो अपना टेलीग्राम चैनल है उसको क्या कर लो, फॉलो कर लो, और चैनल भी फॉलो कर लेना अपना। और साथ साथ में बता दूं बच्चों, वीडियो लाइक और शेयर करते रहो दोस्तों। आप जब लाइक और शेयर करोगे ना तभी जो है हम ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाएंगे, ठीक है। और मैंने बोला हमें ज़्यादा लोगों को एजुकेट करना है यार। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छः महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव you guys.